Welcome to my YouTube channel Learning with Dignity, my name is Garima आज हम इस वीडियो में करेंगे Class 5th Hindi NCRT रिमजिम बुक का Part 9 एक मा की बेबसी यही एक कविता है और इस कविता के रचेता है कुवर नारायन तो चलिए कविता शुरू करने से पहले इसमें कविता के बारे में कुछ दिया है उसे पढ़ते हैं इस कविता को पढ़ते समय आखों के सामने कई चित्र बनते हैं बचपन का चित्र, बचपन के खास समय, खेल और साथियों के चित्र उन साथियों में एक खास साथी जिसका नाम था रतन और उसकी मा का चित्र इसे पढ़ो और महसूस करो कविता धीरे धीरे पढ़ने की चीज होती है उसे मन में उतरने में काफी समय लगता है कभी-कभी तो बरसों बाद अगर हम बच्पन की पढ़ी कविता पढ़ें तो लगता है कि जैसे पहली बार पढ़ी है कविता पढ़ने के बाद मन के किसी कोने में वो घर बना लेती है और किसी मौके पर उभराती है ऐसा कविता, कहानी और सब के साथ होता है इसलिए हमें ये चिंतित होने की जरूरत नहीं है कि कविता एक बार में पूरी तरह से समझ में आ रही है या नहीं अगर उससे सिर्फ एक चित्र भी उबढ़ता है तो हमें लगता है कि कविता काम्याब है क्योंकि जीवन में घटित कुछ घटनाएं ऐसी होती हैं जब हमारे सामने कोई कविता या फिर कहानी जिसे हमने पढ़ा होता है वो सामने आ जाता है तो चलिए कविता शुरू करते हैं ना जाने किस अद्रिश्य पडोस से अद्रिश्य जो दिखाई न दे निकल कर आता था वै खेलने हमारे साथ रतन जो बोल नहीं सकता था खेलता था हमारे साथ एक टूटे खिलोने की तरह देखने में हम बच्चों की ही तरह था वै भी एक बच्चा लेकिन हम बच्चों के लिए अजूबा था क्योंकि हमसे भिन्न था तो यहाँ पर एक ऐसे बच्चे की बात की जा रही है जो बोल नहीं सकता है गूंगा है कवी ने इस कविता के माध्यम से बताया है कि एक बच्चा है जो हमारे पडोस में रहता था जिसका नाम रतन था और वो बोल नहीं पाता था वै हर दिन हम बच्चों के साथ खेलने आता था जिस तरह कोई खिलोना तूट कर भी खिलोना ही कहलाता है उसी प्रकार वै अपंग होकर भी हमारे ही तरह एक बच्चा था लेकिन वै हमारे लिए एक अजूबा था क्योंकि वो हमसे अलग था थोड़ा घबराते भी थे हम उससे क्योंकि समझ नहीं पाते थे उसकी घबराटों को ना इशारों में कही उसकी बातों को ना उसकी भैबीत आँखों में हर समय दिखती उसकी अंदर की छटपटा हटों को तो यहां पर कभी कहते हैं कि हम उससे घबराते भी थे और उसको हम समझ नहीं पाते थे उसकी घबराहटों को हम समझना चाहते भी थे तब भी समझ नहीं पाते थे नहीं इशारों में कही हुई उसकी बातों को समझना आसान होता था उसकी भैभीत आखें यानि डरी हुई आखों में जो व्याकुलता रहती थी उसे भी हम समझ नहीं पाते थे जितनी देर वे रहता पास बैठी उसकी माँ निहारती रहती उसका खेलना अब जैसे जैसे कुछ बहतर समझने लगा हूँ उनकी भाशा जो बोल नहीं पाते हैं याद आती है रतन से अधिक उसकी माँ की आखों में जलकती उसकी बेबसी तो यहाँ प्रस्तुत पंक्तियों में कवी कहते हैं कि जब तक रतन खेलता था तो उसकी माँ उसके पास बैठी रहती थी उसकी नजर हमेशा रतन पर होती थी कवी उन दिनों छोटे बच्चे की तरह थे मतलब रतन के साथी के रूप में रतन के गूंगेपन के साथ साथ उसकी माँ की बेबसी को भी समझ पाने में उस समय वो असमर्थ थे क्योंकि वो छोटे थे मगर अब कवी कहते हैं कि वो बड़े हो गए हैं और जो बोल नहीं पाते हैं जो इशारों में अपनी भावनाओं को दूसरों से बाते करते हैं ऐसे लोगों की बाते बड़ती उमर के साथ अब उनको समझ में आने लगी हैं कवी कहते हैं कि मुझे अब भी याद है वो रतन जो बोल नहीं सकता था पर सबसे जादा वो बेबसी याद आती है जो उसकी मा की आँखों से जलकती थी शायद वह अपने बेटे की सुरक्षा और भविश्य को लेकर चिंतित रहती थी तो कवी जो हैं जब वो बच्चे थे तब तो वो रतन की बेबसी को नहीं समझ सके लेकिन जब वो बड़े हो गए तो उन्होंने उनकी मा की बेबसी को और रतन की जो अपंगता थी उसको समझा उसमें वो भावक हो गए तो ये तो हो गई कवीता इसका अर्थ चलिए इसके शब्दर्थ देख लेते हैं पहला है अद्रिश्य अद्रिश्य होता है जो दिखाई न दे यानी गायब दूसरा है अजूबा अजूबया यानी आश्चर्य जनक भिन भिन होता है अलग डिफर इशारो यानी संकेतो इंडिकेशन भैभीत होता है डरा हुआ या फिर खौफ जदा छटपटाहट होता है बेचैनी निहारती रहती यानी देखती रहती अगला है बहतर बहतर का मतलब होता है अच्छा इसको हम तुलनात्मक रूप में यानी कभी हम किसी से कंपेर करते हैं तो कहते हैं ये इससे बहतर है और आखरी है बेबसी बेबसी यानि लाचारी तो ये तो हो गए इस कविता का अर्थ और शब्दर्थ आपको कैसा लगा ये कमेंशेक्षन में ज़रूर लिखेगा और पसंद आये तो लाइक का बटन दबाईएगा और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल पसंद आया है तो लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें